हेलो एवरीवन ऑन बीहाफ अप स्री संतकृपा विध्यालया आई रसीला गर्वा वेलकम यू अल इन इस वीडियो वी आर गोईंग टो डिसकस अबाऊट देरीज अन देर आर हाव मैनी विद देर हाव मच विद देर अन एपोस्ट्रोफी एस लेट सी दे यूज ओफ देरीज एंड देर आर देरीज अने देरार साथ है इन ओन अंडर बिट्विन जेवा प्रिपोजिशन इतले के नाम योगी अवियाई नो उपयोग था इछे देर आर नो उपयोग शिंग्यूलर इतले के एक वचन नामों के वस्तोव शा थे था इछें देरार नो उप्योग plural इतले के बहुचन नामों के वस्तुओं शाथे थाए छे In short, there is used to describe one thing and there are is used to describe more than one thing टुंकमा कहिए तो there is no उप्योग छे एक वचन नामों के वस्तुओं ने दर्शावा माटे थाए छे Here we will discuss some examples of there is, so अहीं तमें जोई शको छो के एक पांजरू चे आने पांजरा नी अंदर छे एक पक्षी छे तो sentence च्यारिते बन से there is a bird in the cage, there is a bird in the cage, पांजरा मा एक पक्षी छे, अहीं आपने there is no उप्योग शिखवानू चे There is a bird in the cage, आगर आपने चर्चा करी, there is no उप्योग छे एक वचन नामों के वस्तुओं ने दर्शावा माटे थाए छे 15 नी अंदर एक पक्षी छे, माटे अहीं आपने there is no उप्योग करेलो, चे, अबे जे मापने काड़नी अंदर छे, ए हकार वाक्या ने जारे प्रसनात मा फेरवियें चीए, तो एज रिते अहीं there is a ने धेरार ना सेंटेंस ने पन आपने चे प्रसनात मा फेरवानू छे तो जे सेंटेंस नी अंदर एडले के धेरीज ने धेरार ना सेंटेंस मा जे सहाईकार क्रियापद नो उप्योग थाए चे, एज सहाईकार क्रियापद नो उप्योग करीने आपने प्रसन बनावानों छे, तो there is नी अंदर वप्रातो सहाईकार क्रियापद चे, एज चे, ढने धेर आर मा वप्रातो सहाय कार क्रिया अपद आर चे तो इज अने आर्थी चे आपने प्रस्न बना वीश्णुन। सेंटेंस आ प्रमाणे बन शें के इस देर बर्ड इंद केज सुंग पांजरा मा पक्षी छें तो आ प्रमाणे छें ए धेरीज नू छें ए प्रस्न सेंटेंस बन शें हवे आपने काड़नी अंदर जे रिते रिस्पोंस से क्या एज रिते चें देर इस अने देरार मा पन रिस्पोंस बनावाना चें के जो पांजरा मा एक पक्षी होए तो रिस्पोंस से इशे मा आवे तो यस मा आव शें तो रिस्पोंस करिते बन से तो यस देर इस के हां पां देर इजन्ट के ना पांजरामा पक्षी नथी फरी एक वर आपने जोईए के देर इज बर्ड इन द केज पांजरामा एक पक्षी छे माटे आपने देर इज नो उप्योग करियो त्यार बाद छे देर इज माचे साई कारक तरीके इज बप्रायलू छे यले प्रस्न बनावा माटे आपने is no उप्योग करियो कि is there a bird in the cage सु पांजरामा एक पक्षी चे जो छे तो response बन से yes there is अने जो न थी तो response बन से no there isn't next example चे अहीं तमें जो इशको चो के एक table चे अने table नी उपर चे बोल पड़ेलो चे बराबर तो अहीं चे आप्रमाणे बने के there is a ball on the table there is a ball on the table के table नी उपर चे एक बोल पड़ेलो चे हवे एज रिते चे आजे sentence चे आने चे प्रस्नमा फेरवानों चे वाक्यमा वप्रायेलो सहाई कारे करिया पड़ चे is तो इस ती चे आपने वाक्ये नी शरुआत करीशू तो प्रस्न चे आप्रमाणे बने के is there a ball on the table के शूँट टेबल उपर एक दड़ो चे जो हए तो रिस्पन्स आऊचे यस मा तो तमारो रिस्पन्स बनीज गयो हशे विचारो कैरिते चे रिस्पन्स बने के तो रिस्पन्स आप्रमाणे बने के आप्रमाणे तमारो रिस्पन्स बने होशे के no there isn't के ना नथी फरेती एक वार जोईए के there is a ball on the table is there a ball on the table yes there is no there isn't तो अहीं आपने छे there is ना there is नो उप्योग करीने आपने वाक्यो बनावे next आपने जे सिखवानू छे a छे there are ओके हवे अहीं तमें चित्रानी अंदर जोई शको छो के अहीं गणी बधी वस्तु अटले के गणी बधी बेंजी सो छे तमने टमने क्लासरूम मा देखाई रही छे तो आपने आगडे उँ शिख्या के ज्यारे छे एक वस्तु बराबर के नामने दर्शावू है त्यारे निशाते there is no उप्योग थाए छे तहीं तमें समझीच गया हशो के अहीं चे एक थी वधारे चे वस्तु अनी वात छे बराबर एक थी वधारे वस्तु ओ छे अत्वा तो एक थी वधारे बैंचिसो चे एक लासरूम मा पड़े ली छे तो त्यारे आपने कौन उप्योग करवानो छे तो त्यारे आपने छे there are no उप्योग करवानो छे तो here we can see examples of there are तो example चे there are benches in the class there are benches in the class classroom मा पाटलियो चे अवे benches चे बहुवचन मा चे माटे आपने चेने शाते there are नो पियोग करेलो चे अवे जे मा आपने there is नी अंदर प्रस्न बनावया एज रिते चे there are मा पन प्रस्न बनावानो चे अवे धेर आर मा साय कारक तरीके वप्रायलू क्रियापद कई उचे तो आर चे तो एना थीज चे आपने प्रस्न नी शरुवात करी शुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ देर आर बैंचिस इन्द क्लास ए हकार वाकियो छे आर देर बैंचिस इन्द क्लास ए प्रसनात वाकियो छे हवे आपने बनावानों छे रिस्पॉंस जो क्लासरूम मा बैंचिस लेके पाटलियो होए तो रिस्पॉंस यस मा आवे तो अहीं छे सेंटेंस बन से यस देर आर अन तो yes there are अने न थी तो no there aren't खासी याद राखवानू चे एक करता वधारे वस्तु अने दर्शावी होए त्यारे चे there are no उप्योग थाए नेक्स्ट एक्जाम्पल चे अहीं तमें एक टेबल जोईशो को चोने टेबल नी उपर चे एक गणी बदी बुक्स चे ए पड़े ली चे तो sentence से ए आप्रमाने बन से के there are books on the table there are books on the table table नी उपर जो पड़े ली चे हवे आपने प्रसना बनावानों चे तो बधायच विद्यारती वए प्रहतना करवानों चे तो अहीं चे प्रसना आप्रमाने बन से are there books on the table are there books on the table सु टेबल उपर जो पड़े ली चे जो होए तो yes there are जो होए तो yes there are और नो होए तो no there aren't फरीत एक वार जो हिए के there are books on the table प्रसना बन्यों are there books on the table response yes there are और ने नेगेटिव रिस्पोंस no there aren't तो अहीं चे आपने धेरीज अने धेर आर नो उप्योग शिख्या देरीज चे एक वचन नामों के वस्तु ओने दर्शावे चे जारे धेर आर चे बवचन नामों के वस्तु ओने दर्शावा माटे वप्राय चे अवे अहीं आप whण चे to wh वड थाये चे तो जिहारे चे कोई वस्तु चे अथ्वा तो कोई पन वस्तु ने व्यक्ती ने गणी शकाती वह त्यारे चे wh वर्ड तरीके to you पुप्योग थाये चे अहीं तमें जोई शको चो के चित्रनी अंदर एक बास्केट ची आने बास्केट नी अंदर रेड ड्रेड एपल्स पड़ेला चे अबे तमारे गणवाना चे कि एपल्स केटला चे अने तमें गणी लीद्ध हाशे काण के क्लियर देखाई रहा चे तो वाई हाउ मैनी विथ देर नो उप्योगा अपने शिकवानों चे तो आपने चे प्रस्न बनावानों चे के बास्केट मां केतला सफर जन्चे तो सेंटेंस चे आरिते बने हाउ मैनी साथे देर थी बनता प्रस्णों उत्तर कोई चोकस संख्यामा ओई चे आब आबतीया द् आवे चे अहीं चित्र मां तमें जोई शको चो के साथ सफरजन आपेला चे जे तमें गणी शको चो औने चोकद जवाब आवे चे तो प्रस्णा चे ए आरीते बन से के How many apples are there in the basket? How many apples are there in the basket? बास्केट मां केटला सफरजन चे तो तमें गणीज लिधा चे अगर आपने धेरार नो उप्योग शिखी गया छी है तो तमारों जवाब बनीज गयो हशे बनीज गयो हशे कि there are seven apples in the basket, basket मां साथ सफर जन छे next छे, अहीं तमें जो इशको जो चित्रनी अंदर एक केज चे, पांजरू छे, जनी अंदर छे बे पक्षी छे, तो तमारे 6 sentence बनावानू छे, ब्राब के 5 रामा केतला पक्षी ओ छे तो sentence बन से, how many birds are there in the cage, how many birds are there in the cage तो answer छे, ए तमारों बनीज गयो हशे, कि there are two birds in the cage, there are two birds in the cage 5 रामा बे पक्षी ओ छे, next आपने शिखवानू छे, अहीं तमें विचारो कि चित्रणी अंदर गलास चे, गलास नी अंदर पाणी चे, हवे तमारे गणवानू चे, कई पाणी केटलू हुचे तो तमें गणी शक्षो, ना, तमें गणी शक्षो, नाई, तो ज्यारे नगणी शका एवी बावतोंने दर्शावा माटे 擊 कया डबलीवच वर्डनों अप्योग ठाये चे, तो हाउ मच्च नों अप्योग ठाये तो अहीं चे, आपने हाउ मच्च साथे देरनों अप्योग शिक्वानों चे तो अहीं चे सवती पेला तो आपने प्रस्न बनावो पर शे तो प्रस्न चे ए आ प्रमाणे बने एना थी पेला आना विश थोड़ीक माहिती आपने जानी लईएं ये हाउमच साथे धेर्थी बनता प्रस्न न उत्तर गणी शकाए नहीं तेवा पदार्थो द्रव्यों प्रवाही वगेरे कितला प्रमाण माँ छे ते दर्शावे चे उदाहरन द्वारा समझीशू अटले सरण तार्थी ख्याल आविजो शे तो अहीं सेंटेंस बन्से How much water is there in the glass? मा केटलू पानी चे तो पानी केटलू चे नहें आपने गणी शक्वाना न थी? तो अपनों आंसर चे आरी ते बन्से के glass मा थोडू पानी चे तो there is a little water in the glass ग्लास मा थोड़ू पाणी चे ठाव मचनों उप्योग आपने जानिये चे ए जरीते न गणी शकाये तेवा पदार्थो द्रव्यों के प्रवाही ने दर्शावा माटे थाए चे ग्लास मा केटलू पाणी चे ए आपने गणी शकवाना नथी नेक्स्ट एग्जांपल छे अहीं तम्हें बे चित्रों जोई शको छो एक छे एक अपनी अंदर छे ए टी चा छे अने बीजा बावल नी अंदर छे ए दू धा पेलू छे वे तम्मारे गणवानू छे तम्हें गणी शक्षो तो तम्हें नथी गणी शकवाना ब्राबर तो आरेस तो आपने हाउ मच न ओप्यो खरिये चे तो उधाहरं द्वारा समजी अने उधाहरं आपने बनावी तो अहीं छे सेंटेंस फॉस्ट सेंटेंस आरिते बन से हाउ मच टी इस देर इनद खप मां केटली चा छे तो तम्हें गणी शक्षो तो नथी गणी शक्वाना त एक अपनी अंदर थोड़ी चाहा चै तो there is some tea in the cup there is some tea in the cup next example चै के how much milk is there in the bowl बावल मा केटलू दूद चै how much milk is there in the bowl तो आपने गणीशकवाना थी के पलब चै तो आपने आम कहीं शक्षे कि बाउल के बाउल मां चे थोड़ू दूद चे तो अहीं आपने चे ए हाउ मैनी अने हाउ मच साथे देर नो उप्योग शिख्या नेक्स्ट सिख्वानों चे ए चे एपोस्ट्रोफी एस तो जानी एपोस्ट्रोफी एस नो उप्योग क्या रे थाए चे एपोस्ट्रोफी एस व्यक्ती नो व्यक्ती साथे नो सबंद के माली की अथवा व्यक्ती प्राणी के पसुना अवियव दर्शावे चे जारे एक व्य जी व्यक्ति शातेनों सबंद दर्शावों होए अथवा व्यक्ति नों कोई वस्तु शातेनों सबंद के माली की दर्शावी होए अथवा तो व्यक्ति प्राणी के पसुओना अभियाईने दर्शावाना होए व्यक्ति प्राणी के पशुना अंगोने दर्शावाना होए त् पा कोना खे तो रिनाणा शेैं बराबर सबंद शेैं रिनाणों चेैं तो अहीं रिनाणा नामनी पाछड आपे एपोस्ट्रोफी एस नो पियोग करिशू नेक्स्ट एग्जांपल चे दीज इज अमन्स हाउस आ अमन्नू गर चे तो अमन्नू गर चे बराबर अमन्नू ए गर साथे नो सबंद रहेलो चे के माली की रहेली चे तो आपने चे अमन्ना नामनी पाचल एपोस्ट्रोफी एस नो उप्योग करीशुंग त्यार बाद चे दीज इज अ मंकीज टैल आ वांदरानी पुछडी चे बराबर आपने आगल लख्यू के व्यक्ती प्राणी के पसुना अंगोने दर्शावा माटे पन एपोस्ट्रोफी एस नो उप्योग थाए चे वे पुछडी कोनी चे तो वांदरानी चे तो अहीं चे ए वांदराना नामनी पाचड आपने एपोस्ट्रोफी एस नो उप्योग करीशू त्यार बाद चे दीज इज मोहन सहेंट आ मोहन नो हाथ चे हाथ चे पन कोनो चे तो मोहन नो चे तो मोहन ना नामनी पाचड एनी माली की दर्शावा माटे आपने चे एपोस्ट्रोफी एस नो तो माटे दरशित ना नामनी पाच्ट आपणे एपोस्रोफी आस न उप्योग करीशू लुग स्चिओ पेली दरशित नी ओफिस। नेक्स्ट इज देट इज के यूर्स अंकल पेला के यूर ना काका चे काका कोना चे तो के यूर ना चे बराबर तुमाटे चे के यूर ना नामनी पाचण आपने एपोस्ट्रोफी एस नो उप्योग करी शूँ तो आसा चे के तमें आ वीडियो नी अंदर दसावेला तमाम टोपिक ने छे ए सररताथी समझी गया हाशो जेमाँ आपने देर इस, देर आर, हाउ मैने विद देर, हाउ मच विद देर, अने एपोस्ट्रोफी एस नो उप्योग शिख्या